राम राम, जय मां भारती, जय छत्तीसगढ़। आप सभी का मेरे YouTube channel Sach Se Sakshatkar Murari Mishra में पुनः हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। लोकसभा का चुनाव हो गया, रिजल्ट आ गया, एन डी ए बहुमत में आ गया और मोदी जी तीसरी बार इतिहास रचते हुए नेहरू जी के बाद दस साल कार्यकाल करने के बाद तीसरी बार प्रधानमंत्री बन गए। मैं उनको ढेरों शुभकामनाएं एवं बधाई अपने Sach Se Sakshatkar चैनल के माध्यम से देना चाहता हूं। निश्चित रूप से मान के चलिए आप पांच साल शानदार फैसले लेंगे, इस सरकार को कोई खतरा नहीं है, ये मैं गारंटी के साथ बोलता हूं। समय आते जाएगा, आप देखते रहना कौन साथ है कौन नहीं है अलग बात है, कितने लोग इंडी गठबंधन से टूटेंगे इसका आप इंतजार करिए। आज हम छत्तीसगढ़ में जो लोकसभा दस जीती भारतीय जनता पार्टी, उसके बाद भाजपा में क्या समीकरण बनकर उभर रहे हैं, इस पर एक संक्षिप्त आकलन और विश्लेषण करने का प्रयास करते हैं। दो हज़ार उन्नीस में दो सीट थी congress की, विष्णुदेव साय जी सी एम बने, किरण देव जी प्रदेश अध्यक्ष बने, एक सीट हारे, वो भी आपको मैं बता रहा हूं चार पांच दिन पहले, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, पांच छह दिन पहले वोटिंग के सरोज पांडे जी निश्चित रूप से आगे थी, लेकिन गोंडवाना गणतंत्र पार्टी को मैनेज करने में चरणदास महंत जी सफल हुए और शायद सरोज पांडे जी ओवर कॉन्फिडेंस में कि हम जीत रहे हैं या जो भी उनका इशू रहा होगा, तीन चार दिन में वो चुनाव हार जाती है। निश्चित रूप से सरगुजा और रायगढ़ की एक तरफा जीत, विष्णुदेव साय जी और दस सीट जिताकर विष्णुदेव साय जी का कद बढ़ा। मैं विष्णुदेव साय जी के नेतृत्व में एक फायदा देखता हूं और निश्चित रूप से केंद्र का विश्वास जीतने में शामिल हुए। उसी तरह से किरण देव जी खुद कम वोट से जीते थे जगदलपुर, लेकिन बस्तर की भारतीय जनता पार्टी के जीत में किरण देव जी का बहुत बड़ा हाथ है। और आपको मैं बता रहा हूं, किरण देव जी के लोकसभा में भारी मतों से भारतीय जनता पार्टी विधानसभा से ज्यादा चुनाव में जीती। और किसको बड़ा फायदा हुआ? विष्णुदेव साय जी, किरण देव जी। तीसरे नंबर पर मैं रखता हूं ajay chandrakar जी। ajay chandrakar जी खुद तो आठ हजार से जीते, लेकिन लोकसभा वो पच्चीस हजार से जिताते हैं, क्लस्टर प्रभारी रहते हैं, महासमुंद जिताते हैं क्लस्टर प्रभारी रहकर, और आपका कांकेर आंकेर भी जिताते हैं। कुल मिलाकर महासमुंद लोकसभा को जातिवाद की राजनीति से तोड़कर भारतीय जनता पार्टी को विजय दिलाना और कुरुद से तीन गुना ज्यादा लीड से भाजपा को जिताना, मेरे को लगता है कि जो गलती मंत्री ना बनाकर भारतीय जनता पार्टी का शीर्ष नेतृत्व है, जो भी नेतृत्व फैसला किया था अपनी गलती को सुधारेगा और बहुत जल्दी ajay chandrakar जी आपको मंत्री बनते हुए दिखेंगे। ये मेरे चैनल का Sach Se Sakshatkar का एक आकलन और एक विश्लेषण है। उसके बाद आप मान के चलिए कांकेर की जीत में जो आपका बालोद विधानसभा में राकेश यादव जी जो शानदार, देखो खुद हार गए वो, राकेश यादव जी खुद चुनाव हार गए, लेकिन लोकसभा में जबरदस्त लीड दिलाए भारतीय जनता पार्टी को, एक वो समीकरण बनकर उभरता है। उसी तरह से आपका राजनांदगांव में तो खैर कोई इशू नहीं है, वहां भारतीय जनता पार्टी के जो एम एल ए नहीं है वहां पर भी भाजपा ने लीड किया, खैरागढ़, डोंगरगढ़, डोंगरगांव, इसलिए मैं उसकी चर्चा नहीं करूंगा। लेकिन दुर्ग में डोमन कोरसेवाड़ा जी ने शानदार लीड दिलाई लोकसभा में, और उसके अलावा आपका प्रेम प्रकाश पांडे जी जबरदस्त लीड दिलाते हैं दुर्ग लोकसभा में। इवन आपका ललित चंद्राकर जी जो दुर्ग ग्रामीण से और रिकेश सेन जी ये जबरदस्त लीड दिलाते हैं। ये एक समीकरण दुर्ग जिला में भी भविष्य में बदलेगा। हाँ, भावना बोरा जी पच्चीस हजार से चुनाव जीती, ये भावना बोरा की राजनीति निश्चित रूप से पंडरिया में नुकसान जाने वाली है। अब भविष्य में उनको कुछ मिलने वाला भी होगा तो लगभग आ, मेरे ख्याल से तीन चार हजार से लोकसभा हार गई, पच्चीस हजार जीतने के बाद भावना बोरा के लिए यह लोकसभा चुनाव निश्चित रूप से नुकसान ही लेकर आया है। लेकिन चौथे नंबर पर कौन? विष्णुदेव साय जी की आपके किरण देव जी, ajay chandrakar जी के बाद मोतीलाल साहू जी, छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक लीड दिलाने वाले रायपुर ग्रामीण के एक लाख सात हजार से ज्यादा मोतीलाल साहू जी। जी हां, क्या होगा? क्या मोतीलाल साहू जी मंत्री बनेंगे? लोकसभा में arun sao जी जो सबसे बड़ा नुकसान उठाने वाले हैं श्याम बिहारी जायसवाल के बाद, देखिए आप, कोरिया की जिम्मेदारी श्याम बिहारी जायसवाल जी की थी, लोकसभा की जिम्मेदारी arun sao की थी, दोनों फेल हो गए। दोनों श्याम बिहारी जायसवाल जी के सर के ऊपर तलवार है, निश्चित रूप से गिरेगा। आपको मैं बता देता हूं, arun sao जी पैंतालीस हजार से जीते, चार सौ वोट की लीड, डिप्टी सी एम, सांसद, प्रदेश अध्यक्ष, खतरा, डेंजर जोन। और अभी मैं जो केंद्र में तोखन साहू जी मंत्री बने उसके बारे में भी बताऊंगा मैं, इससे को रिलेट करके देखिए। मेरे को लगता है कि तोखन साहू को मंत्री बनाने का एकमात्र कारण arun sao को ड्राफ्ट करना, amar agrawal जी को मंत्री बनाना, ajay chandrakar जी को मंत्री बनाना और साहू समाज से आपका मोतीलाल साहू जी को मंत्री बनाना, रायपुर के कोटे को पूरा करना, और हो सकता है गजेंद्र यादव जी दुर्ग से, उनका भी चांस लग सकता है इस लोकसभा के डेवलपमेंट के बाद। और क्या बिलासपुर पर आइए आप, जिस प्रकार से arun sao जी चार सौ वोट की दिलाए, मतलब वो बहुत बड़ी हार है। कोरबा के शायद प्रभारी थे, कोरबा हार गए। मेरे को लगता है कि amar agrawal जी जो जबरदस्त लीड दिलाए, amar agrawal जी की क्या स्थिति थी देखिए मैं आपको बताता हूं। अरम amar agrawal जी खुद जीते तीस हजार से और लोकसभा जीता है बावन हजार से। धर्म कौशिक जी जीते नौ हजार से, जीते बाईस हजार से, लेकिन बिलासपुर से यही दो में से एक मंत्री बनेंगे, चाहे धर्म कौशिक जी बने चाहे amar agrawal जी बने। अगर amar agrawal जी नहीं बनेंगे तो rajesh munat जी का चांस लग सकता है, फिर ajay chandrakar जी। अगर amar agrawal जी बने तो ajay chandrakar जी, अगर धर्म कौशिक जी बने तो rajesh munat का चांस लग जाता है, फिर ajay chandrakar जी को दिक्कत होगा। लेकिन सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस अगर सी एम और प्रदेश अध्यक्ष के बाद दिया है तो कोई ajay chandrakar जी हैं, तो मेरे को लगता है कि वैसे भी वो डायनेमिक लीडर हैं। इसके अलावा क्या है, सुशांत शुक्ला जी देखिए आप सत्रह हजार से जीते, लीड दिलाए इकतीस हजार से। याद रखना आप, दुर्ग के बारे में आपको बता चुका मैं, कहीं कहीं ये बात आपको मैं क्लियर कर दूं कि निश्चित रूप से ये लोकसभा चुनाव के रिजल्ट के बाद Shyam Bihari Jaiswal out, Arun Sao ji out, Amar Agarwal ji may be in, Dharam Kaushik अंदर आ सकते हैं, rajesh munat जी अंदर आ सकते हैं, Ajay Chandrakar ji definitely निन्यानवे परसेंट चांस अंदर आने का, गजेंद्र यादव जी। और अगर arun sao जी ड्रॉप होते हैं तो मान के चलिए फिर मोतीलाल साहू जी जो साहू समाज के बड़े नेता हैं और छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक मतों से जीता है, उनका लॉटरी खुल सकता है। एक बड़ा और नुकसान होने वाला है रेणुका सिंह जी का। रेणुका सिंह जी अपने भरतपुर सोनहट से सात हजार से हार गई, कोरबा लोकसभा में कोरिया की तीनों सीट हार गई। इनको राजनीति में भविष्य में नुकसान उठाना पड़ सकता है। आपको मैं बता देता हूं, कुल मिलाकर श्याम बिहारी जायसवाल जी, arun sao जी, रेणुका सिंह जी, इन सब का कद घटेगा। भावना वोरा, इनका कद निश्चित रूप से इनको या तो मौका नहीं मिलेगा या कद घटेगा। और सबसे ज्यादा सरगुजा में वोट दिलाने वाले राम विचार नेताम जी, निश्चित रूप से इनका भी कद अपने से ज्यादा वोट दिलाए, इनका कद बढ़ने वाला है। कुल मिलाकर अगर मैं लोकसभा के बाद अगर छत्तीसगढ़ की भाजपा सरकार का मैं आकलन करता हूं तो मेरे को लगता है कि सबसे बड़ा नुकसान arun sao, श्याम बिहारी जायसवाल, रेणुका सिंह जी, आपका भावना वोरा, ये सबको होने वाला है। आगे आगे देखिए क्या क्या होता है, किसकी किसकी लॉटरी खुलती है। कुल मिलाकर मजेदार ये चुनाव हुआ और भाजपा के कई नेता इसमें चूक गए। ये आकलन और विश्लेषण आपको कैसा लगा आप जरूर बताइए। साथ में ध्यान देना आप, अंतागढ़ में विक्रम उसेंडी जी शानदार जीत दिलाए। लोकसभा में अगर कांकेर लोकसभा जीत रही है तो विक्रम उसेंडी जी का भी बहुत बड़ा रोल है, याद रखना। हालांकि भोजराज नाग जी वहीं के प्रत्याशी हैं। कुल मिलाकर इन सब का कद बढ़ेगा और जिसका बताया उनका घटेगा। अभी वक्त का इंतजार करिए, ये मेरा अनुमान है, ये मेरा आकलन है। बाकी ये विश्लेषण सही बैठता है कि नहीं आप कमेंट्स करके बताइए, आपको कैसा लगा बताइए, और मेरे चैनल को कृपया सब्सक्राइब जरूर करिए। Sach Se Sakshatkar मुरारी मिश्रा को लाइक शेयर करते रहिए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।